मनुष्य का मन काम, क्रोध, लोभ, मोह, ईर्ष्या, द्वेष, अहंकार की ज्वाला में जलता रहता है। कबीर साहब कहते हैं, बाहर की आग बुझाने के लिए बहुत से संसाधन हैं, लेकिन मनुष्य के मन के भीतर जो आग लगी है उसको संसार में बुझाने वाला कोई नहीं मिलता। कितनी स्त्रियां परिवार से दुखी होकर कहती हैं कि हमारे कलेजे में आग लगी है। कितने पुरुष जगत के दुखों से पीड़ित होकर कहते हैं कि हम भीतर ही भीतर जल रहे हैं। सबके मन में कोई न कोई आग लगी हुई है। कितने लोगों का मन तादाद से ज़्यादा सोचता रहता है। मन के भीतर सूक्ष्म रूप से कोई भय बैठा हुआ है। भयभीत मन, दुखी मन अधिक चिंता करता है और चिंतित मन तादाद से ज़्यादा सोचता है। और जो अनावश्यक सोचते हैं वह लोग कभी स्वस्थ नहीं रहते। अधिक सोचने से शरीर में भी बीमारियां बहुत आती हैं, क्योंकि शरीर और मन का घनिष्ठ रिश्ता है। कितने लोग सोते समय भी बहुत सोचते रहते हैं, गहरी नींद सो नहीं पाते।
और कहते हैं कि मेरे मन में कुछ खुटका लगा हुआ है, चिंता लगी हुई। याद रखना, चिता मुर्दे को जलाती है, परंतु चिंता जिंदा को ही जला देती है। और जब मनुष्य के चिंता होती है, जहां पर सब लोग हंसते हैं वहां भी उसको हंसी नहीं आती, तो समझ लेना इसको चिंता है। सब लोग जब हंसते हैं तो उनकी ओर घूर कर देखता है और मन में सोचता है ये फालतू हंस रहे हैं, और उसको हंसी आती नहीं। जब आपकी हंसी घटने लग जाए, प्रसन्नता घटने लग जाए, खुशियां कम होने लग जाए, तो समझ लेना कि आप धीरे धीरे चिंता के शिकार होते जा रहे हैं। मनुष्य तो एक है, लेकिन चिंता अनेक प्रकार की है। कभी कभी आपके बच्चे गलत रास्ते पर चल पड़ते हैं, जिसके कारण भी आपको चिंता हो जाती है। कभी कभी आपके बच्चे सफल नहीं होते हैं, एजुकेशन में, क्वालिफिकेशन में, लाइफ में सक्सेस नहीं होते, तो भी आपके मन में चिंता हो जाती है, इनके भविष्य का क्या होगा। जिनसे जिनसे तुम ज्यादा मोह करते हो, उनकी उनकी तुम्हारे मन में ज्यादा चिंता रहती है। ये मोह चिंता को जन्म देता है। और जिनसे जिनसे तुम द्वेष करते हो, द्वेष भी तुम्हारे मन में चिंता को पैदा करता है। जिस समय धृतराष्ट्र को रात में नींद नहीं आती थी, लोग सोचते हैं धन बहुत हो जाएगा तो हम बहुत ज़्यादा सुखी हो जाएंगे। महाराजा धीराज धृतराष्ट्र कौरवों के पिताश्री हैं, हस्तिनापुर की राजगद्दी पर सुशोभित है, धन दौलत बाहुल्य मात्रा में है, परंतु चिंता इतनी है कि रात्रि को नींद नहीं आती है। 100 पुत्रों के पिता हैं, तुम्हारे तो दो ही पुत्र हैं, एक पुत्र है और उसी की चिंता में तुम डूबे रहते हो। महाराजा धृतराष्ट्र 100 पुत्रों के पिता बन चुके हैं और चिंता भी 100 गुनी ज्यादा हो चुकी है। राजा सगर 60,000 पुत्रों के पिता थे। जिस नारी ने 60,000 पुत्रों को जन्म दिया होगा, सोचो उस नारी का शरीर कितना बड़ा होगा, हथनी से भी बड़ा होगा, क्योंकि <laughs> 60,000 बहुत संख्या हो गई। राजा ययाति के भी 100 पुत्र थे। मुझे लगता है उस युग में धरती पर जनसंख्या बहुत कम थी। आज सरकारें भी संदेश दे रही हैं, जनसंख्या नियंत्रण करो। यूरिया की बोरी पर मैंने लिखा हुआ पढ़ा था, हम दो हमारे दो। चाइना में सरकार कहती है हम दो हमारे एक, और भारत देश की सरकार जनसंख्या विस्फोट से तंग हो चुकी है। कितनी चौड़ी सड़क बन जाती है, जनसंख्या अधिक होने के कारण सड़क पर भी जाम लग रही है। शहरों में जाम, बसों में भीड़, ट्रेनों में भीड़, हॉस्पिटल में भीड़, मदिरालय में भीड़, केवल मंदिर में भीड़ नहीं है। पहली बार अयोध्या राम मंदिर में इतनी भीड़ देखी गई है। मदिरालय में बहुत भीड़ होती है। जनसंख्या का अधिक बढ़ना भारत देश के लिए चिंता का विषय है। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, यहूदी, पारसी समस्त मजहब वालों से व्यास गादी निवेदन करती है, जनसंख्या नियंत्रण में मदद कीजिए।
साधु संतों को व्यास गादी धन्यवाद देती है। हम एक, हमारे जीरो का सिद्धांत इनका है। ये साधु संत ये शादी विवाह भी नहीं करते, ब्रह्मचारी रहते, अकेले रहते और अकेले रहने के कारण जनसंख्या नियंत्रण का कार्य जितना अच्छी तरह से साधु संत कर रहे हैं, वास्तव में इनको पुरस्कार देना चाहिए। साधुओं का वेतन 11,000 रुपये महीने हो, सब साधु चकाचक रहें और अगर साधुओं को 11,000 मिल जाए तो साधु भी ज्यादा बनेंगे लोग। साधु कितना जनसंख्या नियंत्रण करता है, अकेला है, न बच्चे पैदा करता है, न संसार के विषय भोग करता है। सोचिए साधु कितना महान है, अपनी इंद्रियों को कितना वश में रखता है। ये इंद्रियां, ये मन, ये चित्त की चंचलता, ये सब के ऊपर विजय हासिल करने वाले व्यक्तित्व का नाम साधु है। इसलिए साधु को भगवान भी नमस्कार करते हैं, भगवान भी नमस्कार करते हैं। ये कहना आसान है कि साधु बन गए, घूम रहे। याद रखना, थोड़ा साधु बन करके घूम कर देखो तो तुम घूम भी नहीं पाओगे। तुम घूम घाम कर फिर घर में ही आ जाओगे। बन के देखो तो तिलक लगाकर मार्केट में जाने में भी शर्म लगती है, साधु क्या बनोगे। कमंडल हाथ में लेकर के भी बाजार में निकलने में शर्म लगती है, साधु क्या बनोगे तुम। ये लंगोटी पहनकर, ये कपड़े पहनकर रिश्तेदारों के बीच में जाने में भी शर्म लग जाती है। जब मैं पहली बार ये कपड़े पहना, मेरा आश्रम उसी जिले में है जिस जिले में मैंने एजुकेशन प्राप्त किया है। अब वहाँ जब मैं निकलता था तो उस समय हमारे गुरु के पास में एक मिलिट्री की रिटायर गाड़ी थी, तो उसमें पीछे बैठता था। तो जब देखता था कोई मेरा क्लास फेलो साथ का पढ़ा हुआ व्यक्ति या मास्टर मार्केट में खड़ा है, सड़क पर है, तो मैं पीछे चुपके से लेट जाता था, छिप जाता था। ये शर्म लग जाती ऐसा करना पड़ा। ये कपड़े पहनना आसान नहीं है, मुंडन कराना भी आसान नहीं। ये सिर का मुंडन जिसके अंदर वैराग्य आ जाएगा वही मुंडन कराएगा, अन्यथा ये बाल बड़े प्यारे लगते हैं। बाल किसी स्त्री की खोपड़ी का मुंडन करो, कभी नहीं कराएगी, चाहे उसकी खोपड़ी में 1 लाख कीड़े हो जाएं, सब जुए रेंगते रहें, सबका पालन पोषण करती रहेगी, खोपड़ी में काटते रहेंगे, खुजलाती रहेगी, पर खोपड़ी के बाल मुंडन नहीं कराएगी। कितने लोगों को बालों से इतना अनुराग है, मुंडन कराना भी कठिन है। और कितने लोगों को ये भ्रम है, भंडारा खाने के लिए साधु हो जाते हैं लोग। इस भ्रम को आज तोड़ दीजिए, क्योंकि आज इस भ्रम को तोड़ने का सुनहला मौका है। महात्मा बुद्ध राजपुत्र थे, उनके पिता का नाम राजा शुद्धोधन था और वह साधु बन गए थे। क्या भोजन करने के लिए साधु बने थे? राजा भरथरी साधु बन गए थे। क्या भंडारा खाने के लिए साधु बने थे? राजा थे, खुद राजा थे। राजा गोपीचंद साधु बन गए थे। क्या खीर खाने के लिए साधु बने थे? ये लोग स्वयं राजा थे। सुल्ताना बलख बुखारे का बादशाह, वो भी साधु बन गया था, फकीर बन गया था। याद रखना, कोई साधु बनता है उसका संस्कार होता है, पूर्व जन्म का वो दिव्य आत्मा है। कल मेरे पास में एक सज्जन आए, बोले मेरा लड़का आपके यहाँ भाग कर आया है। मैंने कहा मुझे पता नहीं, आप अपना लड़का ढूंढ लो, हमारे साथ बहुत लड़के हैं। तो अपना लड़का ढूंढ कर लाए मेरे पास, ये मेरा लड़का है। तो मैंने कहा आपका है तो अच्छी बात है। बोले ये भाग कर आया है। तो हमने कहा ये उससे भी अच्छी बात है। बोले इसका दिमाग भी कम काम करता है। तो मैंने कहा ये सबसे अच्छी बात है, दिमाग कम काम करे तो शांति से बैठा रहेगा, ज़्यादा दिमाग काम करेगा इधर उधर खुदर बुदुर करेगा। तो हमने कहा ये सबसे अच्छी बात है। तो बोले इसको वापस आप मेरे साथ भेज दो। हमने कहा ये हमारे बस की बात नहीं है। क्यों? क्योंकि आपके पास में ये 25 साल रहा है, और आपको छोड़कर भागा है। ये हरिद्वार चला जाता, वहाँ साधुओं में रम जाता, नागा बाबा हो जाता, सब कपड़े उतार देता, नंग धड़ंग घूमता, कमंडल पकड़ लेता, लाल पीले सन्यासियों में रम जाता, रामानंदी वैष्णोनंदी बन जाता। मैं इसको जानता भी नहीं हूँ, पहचानता भी नहीं हूँ, लेकिन इतना ज़रूर है कि मेरा जो धर्म है, कोई आता है तो भोजन और सोने के लिए इंतज़ाम कर देता हूँ, मुझे इसके बारे में मालूम नहीं। तो बोले, हमने कहा बच्चे से पूछो आप क्या करना चाहता। बच्चे से पूछा तो बोला मैं साधु बनना चाहता हूँ। मैंने कहा ये साधु बनना चाहता है तो बाप से पूछो तुम क्या चाहते हो। तो बाप बोला मैं इसको ले जाकर इसकी शादी करना चाहता हूँ। तो हमने कहा बाप बेटे में तालमेल नहीं है, क्योंकि बेटा जिसको शादी करना है वो शादी करना नहीं चाहता है, और बाप अपनी शादी कर चुका है, वो बेटे की भी शादी करना चाहता है। तो अपनी अपनी शादी की स्वतंत्रता है, दूसरे की शादी के लिए अधिकार नहीं होता है। बेटे से फिर से पूछ लो। तो फिर पूछा तो बोला मैं साधु बनना चाहता हूँ, मैं विवाह नहीं करना चाहता हूँ। कितने लोग विवाह से डरे हुए हैं। इसलिए मैं स्त्रियों से भी कहूँगा, पुरुषों से कहूँगा, अच्छा व्यवहार कीजिए, अन्यथा बहुत से लोग विवाह करने की इच्छा ही खत्म कर देंगे। अपने पतियों को तंग मत करो। आज एक कर्मचारी से मैंने पूछा कि तुम शादी करोगे कि नहीं? बोले औरतों में बहुत झगड़ा होता, कलह कलेश बहुत होता, इसलिए सब देख देख करके मन हट गया है। इसलिए लेडीज़ को भी ज़्यादा झगड़ा नहीं मचाना चाहिए, अन्यथा शादी कोई नहीं करेगा तो तुम किसके साथ शादी करोगे? ये बाल और गाल और ये लाल ओठ हैं, ये सब किस काम आएंगी? <laughs> थोड़ा शांति बना कर रहो, ज़्यादा हुड़दंग मत फैलाओ, प्रेम से रहना सीखो। बहुत बड़ी महफिल जमी हुई है। तो मैंने उनसे कहा, बोले बाबा तुम भेज दो इस बच्चे को। तुमने कहा बच्चा और तुम दोनों मिल गए हो, आप ले जाओ और ये चला जाए। बाप बेटे के बीच में हम इन्वॉल्व नहीं हो सकते हैं, जैसी इच्छा हो अलग हटो करो जाकर। तो बच्चा बोला कि हम जाएंगे नहीं।
तो मैंने उनके बाप से कहा, देखिए आपने जो इसको जन्म दिया है इसमें आपकी बहुत बड़ी चूक हो गई, क्योंकि इतना पवित्र मन से आपने पति पत्नी ने मिल करके इसको जन्म दिया है कि इतना पवित्र आत्मा पैदा हुआ है। अब गलती तो आपकी है, इतना पवित्र मन से क्यों पैदा किया? थोड़ा सा मन गंदा रहना चाहिए था तो संसार में रहता। बोले अब बाबा हम चूक गए तो क्या करें अब। <laughs> जब पति पत्नी का मन बहुत पावन होता है, एकदम मन निर्मल होता है, और पति पत्नी अगर बड़ी भक्ति भाव से संसर्ग करके बालक को जन्म देते हैं तो बालक कोई दिव्य आत्मा आकर के भी उनके द्वारा जन्म लेती है और वो फिर कुछ महान कार्य करती है। ये भी तुम्हारे हाथ में व्यवस्था है, याद रखना, चूकना नहीं है। तुम जैसा चाहो वैसा पुत्र प्राप्त कर सकते हो, जैसी चाहो वैसी पुत्री प्राप्त कर सकते हो, जैसा चाहो वैसी पत्नी, जैसा चाहो वैसा पति, जैसा चाहो वैसा भाई, जैसी चाहो वैसी बहन भी आपको मिल सकती है। क्योंकि इसके लिए आपको बहुत पवित्र मन बनाना पड़ता है, पवित्र कर्म करना पड़ता है, सुंदर स्वभाव बनाना पड़ता है और बड़ा प्रेम भरा दिल बनाना पड़ता है। फिर आपको बड़े सुंदर माता पिता भी मिलेंगे। देखिए, जिनके बड़े पुण्य कर्म हैं, जो बड़े पवित्र आत्माएं हैं, वे बड़े दिव्य माता पिता के द्वारा जन्म लेते हैं। समझदार माता पिता उनको मिल जाते हैं। और जो माता पिता बहुत पुण्य आत्मा हैं, उनके द्वारा कोई दिव्य आत्मा जन्म ले लेती है। इसलिए पति पत्नी को भी भक्ति करते करते, प्रवचन सुनते सुनते, Satsang सुनते सुनते, Katha bhajan सुनते सुनते बालक को जन्म देना चाहिए। तो आपका बालक ध्रुव और प्रहलाद जैसा भक्त पैदा होगा। शिवरी और मीराबाई जैसी आपकी बेटी पैदा होगी, जो कि भक्ति में डूबी रहेगी। मीराबाई ने अपने कुल परिवार का नाम अमर कर दिया, शिवरी ने अपने परिवार का नाम अमर कर दिया और ध्रुव प्रहलाद ने भी इतिहास में अपना नाम रोशन कर दिया। इसलिए याद रखना, ऐसा पुत्र आपके द्वारा जन्मना चाहिए, ऐसी पुत्री जन्मनी चाहिए जो भक्ति करती हो। अगर भक्ति नहीं है तो समझ लेना, जैसे गाय भैंस के बच्चे पैदा होते हैं, ऐसे तुम्हारे द्वारा भी गाय भैंस जैसे पड़वा बछड़ा बछिया ही पैदा हुए हैं, वो कोई मनुष्य का बच्चा नहीं पैदा हुआ है। जब